नमस्कार दोस्तों, मैं rohansharma स्वागत करता हूँ सभी का आपके अपने चैनल Jyotish & Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं ट्वेंटिएथ ऑफ मई 2023 के बारे में। 20 मई 2023 का ये दिन आप सभी के लिए कैसा जाने वाला है, कौन सी वैदिक रेमेडीज आज के दिन में आप सभी को फायदा देगी, क्या रहेगा आज का एंजल नंबर और आज का अफर्मेशन, क्या है आज का गोल्डन विश टाइम, सारी जानकारी मिलेगी आपको इस वीडियो में। अंत तक देखिएगा ताकि कोई भी चीज़ आपसे मिस ना हो जाए। आज का ये जो दिन है ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट दिन यहाँ पर दिखाई देता है। आज के इस दिन में आप सभी को कई तरह के मौके मिलेंगे जहाँ पर आप सभी अपने कामों को पूरा कर सकते हैं। आज का दिन चीज़ों में नई चीज़ें ढूंढने का समय है, मतलब कि अंधेरे में रोशनी ढूंढने का समय है। आज के दिन में आप सभी को आगे बढ़ने की कोशिश करनी चाहिए, कुछ नया सीखने की कोशिश करनी चाहिए, लाइफ के लेसन्स को समझना चाहिए और उन लेसन से समझ करके अपने आगे के रास्ते को बनाना चाहिए। आज का दिन खराब चीज़ों को बाहर करने का, अच्छी चीज़ों को अंदर करने का और लाइफ के पाथ को स्मूथ बनाने का समय है। इसीलिए ये शनिवार का दिन आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट दिखाई देता है। जैसे जैसे दिन आगे बढ़ेगा वैसे वैसे चीज़ें आपके लिए बेहतर होते हुए नजर आएंगी और आप अपने आप में एक अच्छे लेवल पे स्टेबल होते हुए नजर आएंगे। आप सभी को एक ही चीज़ का ध्यान रखना है कि कोई भी काम करें आज पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ करिएगा और परिवार के साथ मिलजुल कर काम करिएगा, तो ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। देखिए, आज के दिन में जिस तरह की कैलकुलेशन से थोड़ा सा मन जो है वो अशांत रह सकता है या मन जो है वो थोड़ा सा विचलित रह सकता है, बट अपने मन को शांत रखें और दिमाग को बैलेंस करके हर एक काम करने की कोशिश करें तो आपके लिए काम आसान होते हुए नजर आएंगे। आज नए लोगों से मुलाकात करने का दिन काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, तो अगर आप किसी से मिलना चाहें तो आप डेफिनेटली आज मिल सकते हैं। पुराने दोस्तों से मुलाकात हो सकती है, नए दोस्त बन सकते हैं, इस तरह के भी योग यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा अच्छे दिखाई देते हैं। सो ओवरऑल देखा जाए तो ये स्ट्रक्चर लाइफ का काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा और बहुत अच्छे लेवल पे आप अपने आप को बैलेंस करते हुए नजर आएंगे। जैसे जैसे दिन आगे बढ़ेगा वैसे वैसे थोड़ा सा आपको ज़्यादा ध्यान रखना है, मतलब कि इस दिन में अगर मैं कहूँ तो शाम जो है वो थोड़ी सी आपके लिए नुकसान दे सकती है, बट सुबह जो है वो काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव दिखाई देती है। इस वजह से शाम का शेड्यूल थोड़ा सा टाइट रहेगा, बट सुबह सुबह आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छा फ़ायदा देखने को मिल जाएगा। सो ओवरऑल लाइफ बैलेंस्ड है, चीज़ें काफ़ी ज़्यादा अच्छी हैं और आपको अपने आप को परेशान बिल्कुल भी नहीं करना है, इस बात का विशेष ध्यान रखना है। उपाय कौन से करने हैं जिससे कि दिन अच्छा जाए वो नोट कर लीजिएगा प्लीज़। सबसे पहली चीज़ आपको क्या करना है, आज के दिन में अपनी माताजी की इच्छाएं जाननी है, माताजी से आशीर्वाद लेना है, अपनी मदर की रेस्पेक्ट करनी है और उनके साथ थोड़ा समय ज़रूर बिताना है। आज के दिन में अगर आपने अपनी मदर के साथ थोड़ा समय बिता दिया तो कहीं ना कहीं उनकी ब्लेसिंग्स आपके लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी रहेगी, बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद रहेगी। ये बिल्कुल क्लियरली यहाँ पर दिखाई देता है। इसके अलावा आज के दिन में शिव जी की आराधना बहुत ज़्यादा अच्छा फ़ायदा देगी। ओम नमः शिवाय का जाप करें, शिवलिंग पर जल चढ़ाएं और साथ ही साथ अगर जीवन में बहुत ज़्यादा परेशानियां चल रही हैं, अगर लाइफ में सुकून की या फिर चैन की नींद देखने को नहीं मिल रही, अगर लाइफ में हर एक टेंशन, तनाव, परेशानियां बढ़ती हुई नज़र आ रही है, कोर्ट कचहरी के चक्कर चक्कर में आप पड़े हुए हैं या फिर पैसों के चक्कर में आप उलझे हुए हैं, कर्ज बहुत ज़्यादा उलझा हुआ है या फिर आप सभी लाइफ में बहुत ज़्यादा अनस्टेबल हैं, तो अपनी लाइफ को स्टेबल बनाने के लिए आज ऐसा कौन सा अचूक उपाय आप करें जिससे कि लाइफ थोड़ी सी शांत हो जाए, तो ये उपाय आज के दिन में ज़रूर करिएगा। घर के आसपास कोई भी शिवलिंग का मंदिर हो आपके पास, शिवजी का मंदिर हो आपके पास, तो आप सभी को क्या करना है, मस्टर्ड ऑयल, सरसों का तेल लेकर के जाना है और शिवलिंग पर चढ़ाना है और तेल से भगवान शिव का अभिषेक करें और उसके बाद आप जल चढ़ाएं और चंदन की अगरबत्ती वहां पर बैठकर लगाएं और शनि मंत्र ओम शम शनिश्चराय नमः इस मंत्र का जाप करें, तो इससे आपको बहुत अच्छे परिणाम देखने को मिलेंगे और आप सभी की जो परेशानियां हैं वो दूर होते हुए नजर आएगी। बहुत पावरफुल उपाय है ये और ये आप घर में ना करके मंदिर में ही करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। इसके बाद अगर आपको मौका मिल जाए तो शनि मंदिर भी जा सकते हैं, वहाँ पर भी आप दिया लगा सकते हैं और इस मंत्र का चांट कर सकते हैं, वो भी आपको फ़ायदा देगा। अब चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पर कौन सा एंजल नंबर आज आपके लिए काफ़ी ज़्यादा फेवरेबल रहेगा। आज के दिन में जो एंजल नंबर रहेगा आपका वो है आपका one six eight six eight। बहुत इंपॉर्टेंट नंबर है, बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव नंबर है और ये नंबर भी नए रास्ते खोलने में, नई चीज़ों को आप तक पहुंचाने में काफ़ी ज़्यादा मदद करता हुआ नजर आएगा। अब चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पर कि क्या-क्या आपको अफर्मेशंस में यूज़ करना है। बहुत सिंपल अफर्मेशन है आज का और बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव अफर्मेशन है, नोट कर लीजिएगा please. I am open to learn new things, I am open to learn new things, ये आपको बोलना है एंड डेफिनेटली आप नई चीज़ें सीखेंगे, नए लोगों से मुलाकात करेंगे और नए रास्ते बनाने की कोशिश ज़रूर करेंगे। आज के दिन में कौन सा आपको गोल्डन विश टाइम रहेगा ये भी आप नोट कर लीजिएगा प्लीज़। देखिए गोल्डन विश टाइम की बात करें यहाँ पर तो पूरा दिन वैसे ठीक है, बट पूरे दिन में सुबह का समय मतलब कि 11 बजे से लेकर के 12:30 बजे तक का जो समय रहेगा ये थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा समय है। इस समय में किए गए कार्य आपको बहुत अच्छे परिणाम देते हुए नजर आएंगे। वहीं पर शाम को साढ़े छः से साढ़े सात का समय आपको पूरी तरह से अवॉइड कर देना है। उस समय में कोई भी ज़रूरी कार्य नहीं करना है, इस बात का ध्यान रखिएगा।
अब चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पर कि आप सभी को क्या रहेगा वास्तु का उपाय, कौन से वास्तु के उपाय से आप अपने घर को सुख और शांति के साथ देख सकते हैं। उससे पहले आप सभी को क्या करना है, आज के दिन में कौन सी राशि, नंबर और अल्फ़ाबेट के लिए अच्छा रहेगा ये जान लीजिए। देखिए, राशियों में यहाँ पर बात करें तो मेष राशि, मिथुन राशि, कर्क राशि, सिंह राशि और मकर राशि के लिए समय काफ़ी ज़्यादा अच्छा जाता हुआ दिखाई देता है। नंबर्स में बात कर लें तो नंबर एक, नंबर चार, नंबर पाँच और नंबर आठ के लिए समय काफ़ी शानदार दिखाई देता है। अल्फ़ाबेट्स में यहाँ पर देख लिया जाए तो A, C, D, H, M, N, Q, T, U और वी आप सभी को काफ़ी ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिल जाएंगे। अगर आज आपका जन्मदिन है, आपकी एनिवर्सरी है, आपके जीवन का कोई भी विशेष महत्वपूर्ण दिन है, आप सभी को मेरी ओर से हार्दिक शुभकामनाएं। आने वाला समय आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा जाता हुआ दिखाई देगा। थोड़े से चैलेंजेस भी देखने को मिलेंगे, थोड़ा सा हर्डल्स रहेगा, बट ओवरऑल समय आपको फ़ायदा ही देगा, नुकसान नहीं देगा। आने वाले सालों में, आ, आने वाले इस नेक्स्ट ईयर में, लाइक जो बर्थ ईयर आपका चेंज हो रहा है, उसमें आप सभी फॉरेन जाने की कोशिश बहुत अच्छे से कर सकते हैं। अगर आप सभी फॉरेन जाना चाहते हैं तो ये समय आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। और मांगलिक कार्य अगर कोई करना चाहते हैं, शादी नहीं हुई है, शादी करना चाहते हैं तो भी आप कर सकते हैं, आपके लिए समय काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। अब चलिए बात कर लेते हैं वास्तु के लिए। उससे पहले अगर आप सभी नागपुर में हैं या फिर आप सभी भोपाल में हैं तो आप मुझसे मिल सकते हैं। इंदौर का समय अब खत्म हो चुका है, अब हम आपसे मुलाकात करेंगे नागपुर में और भोपाल में। तो अगर आप सभी हैं और आपने अभी तक अपॉइंटमेंट बुक नहीं किया है, जल्दी से व्हाट्सअप कर दीजिएगा, कुछ ही स्लॉट्स बाकी हैं, आपको मौका मिल जाएगा और आप मिल पाएंगे। अब चलिए वास्तु का देख लेते हैं। आज के दिन में देखिए घर के वास्तु के लिए कौन सी ऐसी चीज़ है जो कि आपको काफ़ी ज़्यादा स्टेबल रखनी है। आज जिस तरह से ग्रहों का कॉम्बिनेशंस बना हुआ है और जिस तरह से चीज़ें ग्रहों में देखने को मिल रही हैं, उसके अकॉर्डिंग घर को, घर के वास्तु को अच्छा रखने के लिए घर का साउथ डायरेक्शन अच्छा होना ज़रूरी है। घर के साउथ में कुछ पॉजिटिविटी होनी ज़रूरी है। इसीलिए आप सभी क्या करेंगे, एक ग्लास बाउल ले लीजिएगा, उसमें दो चम्मच या फिर हल्का सा उसको आधा पानी से भर दीजिएगा और उसमें हल्का सा नमक मिला दीजिएगा और उसके बाद उस पानी को वहीं रख दीजिएगा। ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। घर के कोर साउथ में रखिएगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। जहाँ पर घर का मेन साउथ कॉर्नर आपका पड़ता हो वहाँ पे आप इस चीज़ को रख दीजिएगा और पूरे दिन वहीं पर रहने दीजिएगा। अगले दिन पानी को गिरा दीजिएगा और बाउल को धो करके अपने काम में ले लीजिएगा। आप सभी को अच्छा रिजल्ट मिल जाएगा। घर में सुख शांति बनी रहेगी और माहौल काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। घर में जो अनावश्यक तनाव जो है वो थोड़ा सा कम होता हुआ नजर आएगा।
उम्मीद करता हूं कि ये पूरा दिन आप सभी के लिए शानदार जाए और आप सभी बहुत अच्छे से इस दिन को एंजॉय करते हुए नजर आएं। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन पे ज़रूर से क्लिक करिएगा। कुछ भी पूछना चाहते हैं, कुछ भी जानना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ भी समझना चाहते हैं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहाँ पर कर सकूं। धन्यवाद।